हेलो इस्परेंट्स वेलकम अगें ओना यूट्यूब चैनल सक्सेस कोचिंग साइटर उदैपूर सो आज जो मेरा वीडियो स्टार्ट करने से पहले या जो भी इंफोर्मेशन देने से पहले एक ही लाइन बोलूँगा अब की बार 80 के पार आपके परसंटेज जो है वो 80 अबो आ सकते हैं जिन बच्चों ने लास्ट एर एक्जाम के एन टाइम पर पढ़ाई की थी या फिर कुछ माईनों पहले ही पढ़ाई उन्होंने स्टार्ट की तो कहीं कहीं उनको दिक्कत आई थी पढ़ने मैंने कुछ प्लानिम भी दी थी ल इन बार करने वालों वो यह है कि इस बार का सेलेबस CBAC ने अनूस कर दिया है कि इस बार आपका सेलेबस क्या रहने वाला है क्या मांक से क्या चीज़े एड हुई क्या रिमोव और किस टाइप का पेपर पैटर्ण आईगा जिसका ब्लूपरिंट भी मैं आपको बताँगा तो अगर आप आप शुरू से प्लानी करते हो तो 80 के पार नहीं आप 90 के पार भी हो सकते हो और आप 100 आउट ओफ 100 भी ला सकते हो डिपेंड ओन कि आप शुरुआज से क्या efforts लगाते हो मेरी classes बहुत जल्दी online नभी आपकी शुरू होने वाली है लेकिन आज मैं पहले बात करूँआ syllabus इस बार करके आए जिस पर पहले हम लोग बात कर सकते हैं तो मैं अभी बात करूआ accountancy के syllabus की जो आपको ही पता है और वो भी year 23 से 24 जिनका exam 2024 के अंदर होने वाला है सो हम लोग यहां पर मैं बता जता हूं आपको accountancy का course सबको ही बता है जीरो 55 है और 80 marks का जो पेपर ही वो ठेटीकल कोर्शन होता है 20 marks का जो है वो आपका project वर होता है practical आपके exam होते है जो external आकर आपको बात चेक करता है तो 20 marks के लिए बात में बात करते हैं पहले हैं आपके team book वाला पार्ट है first part accounting for partnership firm second part accounting for company and third part जो आता है वो है financial statement analysis तो first part की में बात करूं accounting for partnership firm यह आपका 36 marks का है जो हमेशे ही रहता है वही चीज़े है तो 36 marks का आपका क्या है accounting for partnership firm second आता accounting for company जिसमें shares or debentures दोनों आगे जो आपका है 26 marks का then हम लोग पार करते है financial statement analysis first book accounting for partnership firm second book accounting for company and third book financial statement analysis जिसके अंदर आता है analysis of financial statement जिसके अंदर formats आते है और format के अलावा जो आपका ratios है वो भी इसके अंदर आता है जिसको आपका 200 financial statement भी गोलते है वो आपका क्या है 12 marks का है then cash flow statement जिसके अंदर indict method आपका होता है operating investing financing वो आपका 8 marks का है तो ऐसे मिला कर आपका 36 and 26 यह आपका हो गया 62 and then 36 plus 26 that is where 62 then उसके बाद आपका यह just आपका 24 का है तो then आपका हो जाएगा 36 plus 24 तो यह आपका हो जाएगा 60 marks का और then उसके बाद 20 के total मिला कितने होगे 80 marks के यह आप पर हो गए उसके बाद आपका practical है जिसमें आपका project file बनानी होगी जो 12 marks का रहेगा उसी file के base पर आपके subject knowledge के base पर आपका वाइबा होने वाला है जिसमें आपके आएगे 8 marks तो total मिला कि यह आपका project जो है वह आपका 20 marks का तो यह चीज हमको ध्यान में रखनी है important जो चीज है कि दो जो major changes है या minor changes है जो भी आप समझें बट change हुआ है इस बार में पहला change है तक last year हम लोग goodwill के treatment के अंदर करते हैं raise करके goodwill right off करते हैं पहले पुराने partner में फिर नए partner में वो concept अब खतम हो गया है अब हम goodwill को raise right off नहीं करेंगे even book में भी दे रखा है तो भी हम लोग नहीं करेंगे CBC के तरफ से अब यह announcement हुआ circular जाने हुआ है कब raise right off वाला नहीं होने वाला देन उसके बार दूसरा tools of finance statement के अंदर यह जो चीज़े aid हुई है जो पहले भी थी लेकिन दीच में एक साल नहीं वही इस बार वाकस comparative and common size statement जो है वो aid हुआ है जिसको हमें पढ़ना है तो यह दो जो है वो changes रुए थे जिसको मैंने यहां पर आपको cover किया then अब बात करें कि paper pattern के stripe होगा क्या blueprint रहने वाला है तो वहाँ वो भी CBC ने जारी गड़ गया है ध्यान से समझेगा आपने जो याद किया है जो पड़ा है उसके base पर paper आने वाला है 44 marks का जो overall paper का 55% होगा तो आप देखे आदे से उपर काम तो वैसे ही होगा है यानि कि pass होने की condition तो आपकी आगई कि आपने जो याद किया है और जो समझा है उसी base पर आपके हो जाएगी सेखिंग जो important चीज़ है वह है यहाँ पर apply करने वाले बाद यानि कि यहाँ जो question आने वाले हो है concept based आपके concept जो है वो तितने clear है question सीधे नहीं आने वाले है थोड़ा आपको अपना knowledge और आपका concept clear अकाउंट एंसे में इसके बोला था concept clear हो देंची क्योंकि सीधे सीधे question नहीं आए तो उस case मेर आपको अपना knowledge जो है जो आपने evaluating and creating इसके अंदर क्या है case based question आने वाले आपके case study time जिसको आपको solve करना है assertions वाले आ जाएंगे yes no वाले यह सब चीज़े हम लोगों को ध्यान में रखनी true false वाले वो 17 marks के हैं और वो 21% total आपका जो पेपर होने वाला तो यह चीज़ हम लोगों को ध्यान रखनी है तो यहां आपको course मेंने बता दिया कि कितने मास्का पेपर है उसमें मैंने कवर कर दिया उसके बार क्या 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 चेंज हुए है वो मैंने यह आपको बता दिया और किस ताइप से आपका पेपर जो है वो डिजाइन होने वाला है जो blueprint है वो मैंने आपको यहां पर बता दिया है इसके according आप तयारी करेंगे तो definitely आप exam में बहुत अच्छा कर कर लेंगे और वापस बलूँगा accountancy जो है को याद करने की चीज नहीं है समझने की चीज़े concept clear हुए है तो आप लंबे समय तर आप इसको easily समझ सकते हो और सिर्फ 12 नहीं आने वाले future के अंदर आप कोई professional course करना चाहिए कुछ specific course करना चाहिए हो वहां पर भी concept clear होना जरूर यह क्योंकि हमेशा straightforward answer नहीं आते हर जगे नहीं आते जैसे से आपका level बढ़ेगा वैसे वैसे आपको अपने conceptuality की clarity वह बढ़ानी पढ़ेगी ताकि आप questions को अच्छे समझ सकेंगे और आप अच्छे से कड़ सकेंगे तो I hope कि यह जो मैंने अभी आपको बताया है जो भी म असी के पार 80 के पार नहीं मुझे पूली उमीदे बच्चो 90 पार भी कर सकते हैं अगर आप प्रोपर वेल में इस तरह से जो हैं वह आप पड़े चलोगे तो यह चीज आपको जान में रहें तो बच्चों अगर यह यह जो मैंने भी बताया आपको वीडियो गर अच्छा आप इसको लाइक करें और मैक्सिमम अपने फ्रेंड्स में शेर करें जो भी इस साल 11 से 12 के अंदर आगे हैं और जाने तरह यह क्वेस्ट करूंगा कि आपका प्यार इसी तरह से मिलता है और मेरी यूटूब चैनल सक्सेस कोचिंग सेंटर को सब्स्ट्राइब करना ना ताकि आपको नए ने वीडियो की इंफर्मेशन मिलते रहें वेट डैट थैंक्यू स्वामज